Produce that is a.
हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इस ट्रेंड को फॉलो करने वाले हैं जो अभी आपने प्रीव्यू में देखा है। देखा होगा इंस्टाग्राम पर काफ़ी वायरल है ये साउंड और इस साउंड पर अगर आप अपनी वीडियो सिंक करना चाहते हैं, फ़ोटोज़ सिंक करना चाहते हैं तो कैसे आप बना सकते हैं, इस वीडियो में आज मैं यही बताने वाली हूँ। तो गाइस वीडियो में एंड तक बने रहें और एंड में आपको फीडबैक ज़रूर देना है, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि आपको ज़रूर फीडबैक देना है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था या नहीं। तो चलिए गाइस जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने के लिए वी एन एप्लीकेशन की आपको ज़रूरत है, इंस्टॉल कर लें अगर आपके पास नहीं है तो, और इस तरह का इंटरफेस इसका आपको मिलता है। इस वीडियो को बनाने के लिए गाइस आपको four video clips and six photos की ज़रूरत है। ओके, तो आप चाहें तो शूट कर सकते हैं अपना वीडियो, और जो भी शूट आप करेंगे उसके आपको चार वीडियो क्लिप्स रखने हैं और उसी ड्रेस में आप अपने सिक्स पिक्स भी ले सकते हैं। ओके, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग रखें या रैंडम कोई भी आप रखना चाहें तो रख सकते हैं। ये जो वीडियो है इसी तरह से वायरल है, सो मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ। ओके, अब गाइज़ यहाँ पर हमें फ़ोटो या वीडियो लेने हैं, तो इसके लिए आप यहाँ प्लस आइकॉन पे क्लिक करेंगे एंड न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। ओके, यहाँ पर गाइज़ आपको क्या करना है, अपनी फ़ोन लाइब्रेरी में पहुँच जाते हैं। यहाँ से फर्स्ट ऑफ ऑल आपको फोर वीडियो क्लिप्स सेलेक्ट करने हैं जो आपने रिकॉर्ड करे होंगे, और उसके बाद अपने सिक्स फ़ोटोज़ को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से गाइज़ जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं फोर वीडियो क्लिप यहाँ से लेती हूँ। ओके, एंड यहाँ पर फ़ोटो मैं ले लेती हूँ। तो एग्जाम्पल के तौर पे हमने ये फ़ोटो लिए, तो जैसे कि मैं ये वाले सेलेक्ट कर चुकी हूँ। जब जब गाइज़ हम सेलेक्ट कर लेते हैं तो ये जो फॉरवर्ड वाला ऑप्शन है वो यहाँ पर इनेबल हो जाता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक कर लेना है और आप अपने एडिटर के अंदर पहुँच जाते हैं। ओके, लेकिन गाइज़ मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सेव करी हुई है फ़ोटो वीडियो, तो मैं यहाँ से बैक कर लेती हूँ क्योंकि मैंने यहाँ ड्राफ्ट में ऑलरेडी सेव करे हुए थे। सो मैं यहाँ से डायरेक्टली ओपन कर लेती हूँ। तो आप भी अपने एडिटर के अंदर इस तरह से आ जाएंगे और इस तरह का इंटरफेस होगा। ओके, आपके एडिटर का, और इस तरह से आपको फोर वीडियोस लेने हैं, जैसे कि मैंने ये फोर वीडियोस लिए हुए हैं और उसके बाद मैंने सिक्स फ़ोटोज़ लिए हैं, ये आप देख सकते हैं। अभी आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, यहाँ पर इनपुट टाइटल करके आपको डिफ़ॉल्ट क्लिप मिलता है, इसको आपको डिलीट कर लेना है एंड ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके आपको 9.16 की रेशियो सेलेक्ट कर लेनी है। ओके, ये हमारी वीडियो की क्वालिटी को इंक्रीज़ करती है ये वाली रेशियो, और इंस्टाग्राम के लिए परफेक्ट है।
अब गैस मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि आप अपने वीडियोस की एंड फ़ोटोज़ की ड्यूरेशंस क्या रखेंगे। तो गैस आपका जो फर्स्ट वीडियो आएगा उसकी ड्यूरेशन आपको रखनी है 1.60 सेकेंड। मैं आगे आपको बताऊंगी, अगर आप पहली बार एडिटिंग कर रहे हैं और आपको नहीं पता कि मैं ड्यूरेशन क्या बोल रही हूँ, कैसे सेट की जाती है, तो वो भी मैं आपको सिखाऊंगी कि ड्यूरेशन कैसे सेट की जाती है। ओके, बट पहले आप ड्यूरेशन को एक नोटबुक में नोट कर लें। आपका जो फर्स्ट वीडियो क्लिप आएगा उसकी ड्यूरेशन 1.60 सेकेंड आपको रखनी है। सेकंड की आपको रखनी है 1.85 सेकेंड, थर्ड की आपको रखनी है 1.78 सेकेंड, फोर्थ की रखेंगे 1.42 सेकेंड। Then guys photos की बारी आ जाती है, तो फ़ोटोज़ की रखेंगे फर्स्ट फ़ोटो की 0.95 सेकेंड, सेकंड की रखेंगे 0.75 सेकेंड, थर्ड की रखेंगे 0.80 सेकेंड, उसके बाद नेक्स्ट है 0.98 second, then 0.85 second and last is 2.25 second. ये आपको ड्यूरेशन रखनी है। अब मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ कि आपको वीडियोस की ड्यूरेशन कैसे सेट करनी होती है। जैसे कि आप जब एडिटर में आते हैं फर्स्ट टाइम तो आपकी रैंडम जो फ़ोटो है वो ऐसे है और इसी तरह से सारे फ़ोटो वीडियो हैं। ओके, तो सिंपल कुछ भी नहीं है, आपको फ़ोटो के ऊपर क्लिक करना है और जैसे कि मैंने ड्यूरेशन बताई है 2.25 सेकेंड, तो इसको आपको सेट कर लेना है। फ़ोटो के ऊपर क्लिक करेंगे और इस तरह से इसको अपनी फिंगर से डिक्रीज़ करेंगे और इसको 2.25 सेकेंड करेंगे, ये इस तरह से। ओके, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, सो मैं इसको पहले ही आ, सेट कर लेती हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए गाइज मुझे ये करना होता है। और ऐसे ही आपको सारे वीडियोस के साथ करना है। वीडियो के ऊपर क्लिक करना है और इंक्रीज़ डिक्रीज़ करके वो ड्यूरेशन रखनी है जो मैंने आपको बताई है। अब गाइज यहाँ पर एंड में हमें म्यूज़िक ऐड करना है। म्यूज़िक ऐड करने के लिए गाइज म्यूज़िक वीडियो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, यानी कि रील वीडियो आपको मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो आपको डिस्क्रिप्शन ओपन करनी है, वहाँ से टेलीग्राम का लिंक ओपन करना है, डायरेक्टली आप उस रील पर पहुँच जाएंगे, आपको वहाँ से रील को डाउनलोड कर लेना है। सिंपल, आपके फ़ोन गैलरी में सेव हो जाता है वो रील। जब सेव हो जाता है आफ्टर that आपको यहाँ से म्यूज़िक प्लस पे क्लिक करना है, यानी कि वीडियो से म्यूज़िक को अब आपको एक्सट्रैक्ट करना है। यहाँ पर म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करेंगे, then guys plus के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर थर्ड ऑप्शन मिलता है एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से ओके कर लेना है। अब वो वीडियो आपको ले लेना है जो मैंने आपको कहा कि आपको फ़ोन गैलरी में सेव रखना है, तो आपने सेव किया है जो उस वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से आपको ओके कर लेना है। Then guys यहाँ से आपको चूज कर लेना है एंड यहाँ से डन कर लेना है। यहाँ पर म्यूज़िक हमारा ऐड हो जाता है और बहुत ही परफेक्ट हमारा वीडियो बनता है। एक बार गाइज मैं प्ले करके दिखाती हूँ हमारा वीडियो कैसा बना है।
ओके, तो हमारा वीडियो इस तरह से बन जाता है, वायरल वीडियो की तरह बिल्कुल वैसा ही बनता है। ये अब गाइस आप इस वीडियो को सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको यहाँ टॉप राइट कॉर्नर से फॉरवर्ड करना है और यहाँ से डन कर लेना है। Now guys save to album करेंगे एंड वीडियो आपका सेव हो जाता है। सो गाइस कैसा लगा है ये वीडियो आपको? आपने अभी तक कमेंट करा है या नहीं? नहीं करा है तो अब कर दीजिए और बता दीजिए कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा या नहीं। कोई कन्फ्यूजन हो तो क्लियर ज़रूर कर लें। और इसी तरह के trending रील से रिलेटेड अगर वीडियोस आप चाहते हैं कि डेली आपको नोटिफिकेशंस आती रहें तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Till then bye bye and take care.